तो एक बार फिर से जो की शरंसार कर देने वाली तस्वीरे आतंगवादियों के हवाले से जो हमारे सामने आ रही हैं आज का ये वाक्या है जब विजे कुमार जो की राजस्थान के रहने वाले थे आतंगवादियों ने उनको निशाना बनाया और आप सभी को बता देंगी कश्मीर Freedom Fighters के तरफ से एक और पोस्ट ये बाहर आते हुए जो आप इस समय अपने मुबाइल स्क्रीन पर ये तस्वीर देख रहे हैं ये और किसी के दौरा नहीं कश्मीर Freedom Fighters जिन्होंने पहले भी हम लोगी जिम्मेदारी अपने सर पर ली थी और इस तस्वीर पे आफ साफ तोर पर ये पढ़ पा रहे हैं इन वी आर्स और कैड्रे कैड़िड आउट अन इंटेलिजेंस बेस्ट अपरेशन इन अराकुल गाम इन विच नॉन लोकल बैंक मैनेजर वीजे कुमार वोल्डिंग डॉमिसाइल एलिमिनेटेड जिसमें साफ तोर पर ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि वीजे कुमार जो किनाउट भीजे कुमार देश मौटेड करों लोकल इनाचर सेल इंटेड दो पर डॉकल कॉब मेड़ कुमिरि की अवाम कई कुमारी कश्मीर अपने यहां यहां पर रहे हैं यहा आपने जॉब कर रह। हैं। उनको ये धम की साफ तोर पर देते हुए नजर आ रहे हैं और साफ तोर पर ये बोला गया है जिस illusion में आप जी रहे हैं जिस paradise में कश्मीर को paradise समझ कर आप जी रहे हैं अब ये फोटोग्राफ आपने देखी अब ये तस्वीरे जो आप अपनी मुबाइल स्क्रीन पर इस वक देख रहे हैं ये कहीं की नहीं बलकि कश्मीर एरपोर्ट की तस्वीरे हैं जहां पर तमाम नॉन लोकल्स कश्मीर जो हैं कश्मीरी जो हैं वो अपनी स्टेट छोड़ने के लिए मजबूर हैं दुबारा से मैं एक बार फिर से आप सभी को बता दूँ कि 1990 का वाख्या जो उस टाइम पर दुखत वाख्या था वो मनजर फिर से दोहराता हुआ एक बार नजर आ रहा है मैं आप सभी को बता दूगी जिस तरीके से कश्मीरियों को मजबूरी में उस टाइम पर जो हिंदू कश्मीरी थे वहाँ पर रह रहे थे उनको कश्मीर छोड़ना पड़ा था एक बार फिर से जो नॉन लोकल कश्मीर जो पी-एम पैकेज के दौ़ारा इंपलोईज वहाँ पर लगाए गए है उनको एक बार कश्मीर छोड़ने पर मजबूर कर दिया गया है आतंगवादियों के दौ़ारा आतंगवादी ने इतनी दैश्च जो है कश्मीर में फिला दी है कि लोग जो हैं अब मजबूर हैं अपनी जगा छोड़ने के लिए अपनी फैमिलीज के साथ अपने भाई बंदू बहनों के साथ जो हैं कश्मीर छोड़ने के लिए मजबूर है पूरा राशन पानी लेके जो है वो एरपोर्ट पे पहुंच चुके हैं ताकि वो सेफ जगा पर जा सके आखिर क्यों ना निकलेंगे वहाँ से क्योंकि किसी को नहीं पता अगला शिकार किसको बनाया जाएगा किसी को नहीं पता कि अगला डॉमिसाइल होल्डर नौन कश्मीरी जो वहाँ पर रह रहा हैं जो पी-एम पैकेज के थुरू वहाँ पर रह रहा है जिसके पार डॉमिसाइल है क्या उसी को अगला टार्गेट बनाया जाएगा ये दैशत बरा कश्मीर में जिस तरीके से दैशत फैल चुकी है अब लोग जो हैं वो कश्मीर छोड़ने के लिए जो हैं वो मजबूर हो चुके हैं साथी साथ मैं आपको बता दूँ कि LG मनोज सिना के उपर भी जो है लोगों का रोश व्यक्त होता हुआ नजर आ रहा है सोशल मीडिया पर क्योंकि जिस तरीके से यहां पर failure है सरकार का पूर एक तरीके से जो failure है जिस तरीके से यह आश्वासन दिया जाता था लोगों को कि कश्मीर में से आतंगवाज जो है वो खतम हो चुका है तो ये targeted killings कोन कर रहा है साफ तोर पर यहां पर देखा गया है एक के बाद एक targeted killings की जा रही है selective killings की जा रही है नाम पूछ कर killing की जा रही है domicile holders की killing की जा रही है और मैं आप सभी को बता दू कि लोगों में जो है दैशत का एक बार फिर से face जो है वो आ चुका है लोग मजबूर हैं अपनी state छोड़ने के लिए कश्मीर से निकल कर वो safe जगा पर जाना चाते हैं जहां पर उनको safe महसूस हो जहां पर वो खुद को सुरक्षित महसूस कर सके क्योंकि कोई नहीं जानता कि अगला निशाना इनका कौन होगा कौन इनके अगले निशाने पर होगा आप देखें देटी इनेशन निउस मुझे दीदिये जासत नमशकार